हेलो एवरीवन, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी। और हाँ, ये आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, लंच में भी और डिनर में भी। बच्चों को बहुत पसंद आती है और पर्सनली मुझे भी बहुत पसंद है। जब हम साउथ इंडिया आए तो मैंने पहली बार जब ये खाया तो मुझे इतना पसंद नहीं आया, लेकिन जब मैं सीख गई हूँ बनाना तो मैं खुद से ही बनाती हूँ, तो ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है और मेरे अभियों को भी बहुत पसंद है। तो आप भी अपने बच्चों लोग बच्चों के लिए ज़रूर बनाएं। तो सबसे पहले पैन में हमने एक चम्मच घी लगा लेना है। अगर नॉन स्टिक पैन है तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप हल्का सा लगा सकते हैं। उसमें आपने डालना है एक करछी के बराबर डोसा का बैटर। अगर आपको डोसा या इडली का बैटर बनाना नहीं आता है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वो रेसिपी आप देख लेना वीडियो का। तो बस अब dosa batter को डाल देना है और जितनी भी सब्जियां आपके पास हैं, गाजर, प्याज, बीटरूट, शिमला मिर्च, हरी धनिया, इसके ऊपर बारीक बारीक काट के हमने डाल देनी है। ऊपर से थोड़ा हमने इसमें नमक डाल देना है और उसके बाद हमने थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर इसमें डाल देना है। अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो उसमें हरी मिर्ची काट के डाल दीजिए और बस उसके बाद थोड़ा सा घी इसके ऊपर लगा लेना है और इसको हल्के से प्रेस करना है और ताकि ये बैटर के साथ चिपक जाए सारी सब्जियां और बस इसको पलट देना है। इसको बनने में पाँच मिनट लगते हैं और सही में ये इतना हेल्दी है। बच्चों को आप देंगे तो बच्चों को बहुत पसंद आएगा। बहुत लाइट ब्रेकफास्ट होता है ये, ज़्यादा हैवी नहीं होता है। छोटे बच्चे भी खा सकते हैं, आ, एक डेढ़ साल के बच्चे भी इसको खा सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि हरी मिर्च उनके लिए ना डालें। अब एक प्लेन डोसा आपने बना लेना है, उसको इसके ऊपर रख देना है इस तरीके से और इन दोनों को अच्छे से प्रेस करते हुए दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है, जब तक कि अच्छे से ना पके। और अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो बच्चे इसको आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और ब्रेकफास्ट या डिनर या लंच में भी आप इसको दे सकते हैं। तो इसी तरीके से आप दूसरा भी बना लीजिए। तो ये जो मैंने बनाया है ये मैं सैंडविच बनाने वाली हूँ डोसा का, और इसके अंदर जितने भी वेजिटेबल मैं डालती हूँ वो मेरे अपने बेटे के अकॉर्डिंग डालती हूँ जो वो खाता है। जैसे वो टमाटर नहीं खाता तो मैंने टमाटर नहीं डाला है। अगर आप चाहें तो टमाटर भी इसमें डाल सकते हैं। और इसमें बाकी कुछ चीज़ नहीं बनता है। और ये जो सेकंड में बना रही हूँ इसको यहाँ साउथ में उत्तपम बोलते हैं और ये भी बहुत टेस्टी होता है। हाँ, अगर आप बाहर कहीं खाते हैं तो वो थोड़ा सब्जियाँ कम डालते हैं, लेकिन अगर आप घर में बना रहे हैं तो आप ढेर सारी सब्जियाँ उसमें डाल सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि इसको थोड़ा आपने अच्छे से पका लेना है, नहीं तो सब्जियाँ थोड़ा कच्ची कच्ची सी लग, लगेंगी।
और उसके बाद इसमें नमक और काली मिर्च ही आपने डालना है, बाकी कुछ भी नहीं पड़ता है इसमें, लेकिन ये इतना टेस्टी होता है, आपको बहुत पसंद आएगा। और इसको आप नारियल की चटनी के साथ खाएं। अगर आपने नारियल की चटनी की रेसिपी नहीं देखी है तो मैं कोशिश करूँगी वो वाली वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो मैंने सैंडविच बनाया था डोसे का, तो उसको मैंने इस तरीके से चार पीसेस में काट लिया है। और आप ऐसे छोटे-छोटे पीसेस बना के बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं। और नारियल की चटनी के साथ ये बहुत अच्छा होता है, आप ज़रूर ट्राई करना। तो ये मैंने बना लिया है और अब ये अवियो के लिए एक डोसा, मतलब ये डबल है तो वो दो पीस खाता है और एक प्लेन डोसा है। तो ऐसे मैं बनाती हूँ, कभी मैं उसके लिए मिक्स वेज बना देती हूँ, कभी मैं उसके लिए प्लेन डोसा बना देती हूँ। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। और मैंने नारियल, सॉरी, टमाटर की चटनी भी बनाई है, तो आप उसकी भी रेसिपी देख लेना। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये पसंद आई होगी, आप भी अपने बच्चों के लिए बनाएं। आपसे मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।